नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका ZidEducation में। दोस्तों आज की इस वीडियो पर हम बात करेंगे, ये जो न्यूज़ खबर जो है सामने निकल के आई है आज की डेट पर, आज सुबह सुबह ही ये न्यूज़ खबर निकल के आई है कि दिसंबर तक पीईबी नहीं लेगा कोई बड़ी परीक्षा, ढाई लाख ओवर एज का संकट। तो इसमें जो है तो कितनी बात जो है सत्य है और इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन में क्या बदलाव हुआ है, क्या इसमें बदलाव हुआ है या नहीं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, सबसे सटीक तथा सबसे पहले जानकारी हमारे चैनल पर मिलेगी। मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल ट्वेंटी ट्वेंटी वन के, के बारे में जितनी भी जानकारियां होंगी, जैसे कि उसका एग्जाम डेट, उसका एडमिट कार्ड कब आएगा, exam analysis, result, physical document verification, medical, joining process की जानकारी सबसे सटीक सबसे पहले पाने के लिए आप ZidEducation चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसे सब्सक्राइब करने पर आप फेक न्यूज़ से बच सकते हैं और आप तरह तरह की झूठी जानकारियां नहीं पाएंगे, आप केवल हकीकत की और ओरिजिनल जानकारी पाएंगे। दोस्तों इस दुनिया में सबसे बड़ा सवाल है कि एमपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम कब होगा। वास्तव में ये सबसे बड़ा सवाल है एमपी गवर्नमेंट के लिए तथा इस देश के लिए, क्योंकि एमपी पुलिस की भर्ती दो हज़ार बीस में निकाली गई थी, एक बार जो है कैंसिल कर दिया गया है, लेकिन आज सुबह सुबह एक खबर आई जिसमें से दूसरी बार भी इसे कैंसिल करने की बात कही गई है, लेकिन ऑफिशियल नोटिफिकेशन में ऐसा कुछ नहीं है। इसका हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखते हैं और उसमें देखते हैं कि क्या बदलाव किया गया है, क्या वास्तव में उसमें बदलाव किया गया है या फिर नहीं किया गया है। तो थोड़ा सा आपको बता दें कि आज की जो सुबह की खबर निकली थी वो इस प्रकार की थी कि दिसंबर तक पीबी नहीं लेगी कोई बड़ी परीक्षा, ढाई लाख पर ओवर एज का संकट। पीबी अब तक जिस एजेंसी से परीक्षाएं आयोजित करता था उसकी जांच चल रही है, दूसरी एजेंसी के बारे में अभी फैसला नहीं है। तो यानी कि पीबी को ही लेना है पेपर, लेकिन उस पर जांच चल रही है। तो इस प्रकार से संकट बता करके यहाँ पास पेपर में निकाला गया है और यहाँ पास आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है, अब प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड उसके व्याप उर्फ व्यापम से जुड़ी परीक्षाएं पास की सरकारी नौकरियों का इंतजार कर रहे हैं, तो अब अगले साल का इंतजार करना होगा, यहाँ साफ तौर पर लिखा गया है। और आप देख सकते हैं ये परीक्षाएं दिनांक ये परीक्षाएं दिसंबर तक प्रस्तावित हैं। पुलिस आरक्षक परीक्षा अक्टूबर नवंबर में यह की जाएगी। यहाँ पास आप साफ तौर तक देख सकते हैं, जहाँ पास बहुत सारे वीडियो यूट्यूब पर अपलोड कर दिए गए हैं। इस संबंध में कितनी सत्यता है इसकी आज हम जांच करेंगे। यहाँ पास सात विभागों में एक दशमलव सोलह लाख पद खाली, सत्तर हजार सिर्फ स्कूल शिक्षा के स्कूल शिक्षक यहाँ वैकेंसियों के बारे में भी इस पेपर में बताया गया है। तो चलिए हम थोड़ा ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर जाते हैं और इसकी जांच करते हैं। दोस्तों, इसकी जानकारी के लिए सबसे पहले आप अपना क्रोम ब्राउज़र मोबाइल में ओपन कर लीजिए। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आप यहाँ पास सर्च करिएगा। क्या सर्च करना है आप लोगों को, यहाँ पास सर्च करना है पी ई बी। आप P E B direct search करेंगे। जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पास सर्च सर्च रिजल्ट में इस तरह से आएगा। सबसे पहले आप डाटा को ऑन कर लेंगे। डाटा को ऑन करना पड़ेगा। इसे हम ऑन करके इसे एक बार रिफ्रेश कर देते हैं। हाँ, पी पीवी को सर्च करेंगे तो पहले नंबर पर वेबसाइट आ, आ जाएगी P E B dot M P dot government dot in. इसको आप क्लिक करेंगे, इस तरह का पेज ओपन होगा। आप नीचे आप आ जाइए, यहाँ पास हिंदी और इंग्लिश का ऑप्शन दिया हुआ है, आप अपने लैंग्वेज के अनुसार इसे जो है तो ओपन कर लेंगे। यहाँ पास हम थोड़ा सा देखेंगे कि इसके जो नोटिफिकेशन है तो किस प्रकार से बदलाव किया गया है। यहाँ पास जो एक नोटिफिकेशन आई है ये आप देख सकते हैं, परीक्षाओं की निरस्तीकरण के संबंध में आदेश अट्ठाईस आठ दो हज़ार इक्कीस, यानी कि अट्ठाईस आठ अगस्त में जो है ये नोटिफिकेशन आई थी, लेकिन आज की डेट पर यानी कि चौदह सितंबर में कोई भी नोटिफिकेशन, ऐसी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आई है जिससे हम ये हंड्रेड परसेंट तय कर सकते हैं कि इसका एग्जाम जो है पोस्टपेंड हो चुका है। ऐसी कोई भी खबर नहीं है। थोड़ा सा हम परीक्षा कार्यक्रम पर भी देख लेते हैं। परीक्षा कार्यक्रम पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पास दो हज़ार इक्कीस और बाईस में जितने भी पेपर होने वाले हैं सभी के बारे में यहाँ जानकारी दी गई है। आप यहाँ देख सकते हैं कि P V and F T दो हज़ार इक्कीस का ये जो टेस्ट होना है ये अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में ही होगा अपने निर्धारित समय पर। और पशुपालन डिप्लोमा परीक्षा ये भी अपने निर्धारित समय अक्टूबर पर ही होनी है। ऑफिशियल वेबसाइट में अभी किसी प्रकार से चेंज नहीं किया गया है। इसी प्रकार से आप देख सकते हैं लास्ट में कि पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा दो हज़ार बीस, यानी कि ये जो दो हज़ार बीस वाली परीक्षा होनी थी रिक्वायरमेंट टेस्ट, ये अक्टूबर नवंबर दो हज़ार इक्कीस में ही की जानी है। इसलिए हम कह सकते हैं कि अभी जो है तो अक्टूबर नवंबर में भी इसका पेपर हो सकता है। जब यहाँ से चेंज हो जाएगा, जब यहाँ से डेट चेंज हो जाएगी तब जा कर के इसकी जो परीक्षा है तब हम मानेंगे कि इसकी परीक्षा डेट को पोस्टपेंड कर दिया गया है। तो इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि दोस्तों को भी पता चले किसी प्रकार से ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है। तो चलिए वीडियो को यहाँ से एंड करते हैं।